दोस्तों, छोटे बच्चे को जब पाचन संबंधी समस्याएं होती है तो वो अपनी समस्याएं ना तो पेरेंट्स को बता पाते हैं और ना ही पेरेंट्स भी समझ पाते हैं जब तक कि बच्चे में कुछ सिम्टम्स ना दिखें। लेकिन फिर भी बच्चे के माता-पिता को समझना पड़ेगा, जैसे कि अगर बच्चा सही से दूध नहीं पी रहा है, थोड़ा बहुत पीता भी है तो वो वॉमिट कर देता है, या बच्चा नॉर्मल से ज़्यादा रो रहा है या ढकार ले रहा है, तब ऐसी स्थिति में बच्चे को डॉक्टर से दिखा लेना चाहिए। दोस्तों, ये सब कुछ जनरल बातें थी। आज हम लोग इस वीडियो में बच्चों के पाचन संबंधी समस्याओं को दूर करने के साथ और भी कई सारी समस्याओं को दूर करने वाली दवा carmopeptin drops के बारे में पूरा डिटेल्स जानेंगे। जैसे इस ड्रॉप को कौन सी कंपनी बनाती है, इसके कॉम्पोजिशंस क्या-क्या हैं, इसके फ़ायदे और साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, इसके इस्तेमाल करने के तरीके और डोजेज क्या हैं और इसका प्राइस कितना है। तो दोस्तों, वीडियो को प्लीज़ आप लोग पूरा एंड तक ज़रूर देखें ताकि हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। मैं आप लोग के लिए ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोज़ लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रणधीर, आप लोग का अपना YouTube channel medicine enquiry and health tips में स्वागत करता हूं। दोस्तों, carmopeptin drops को made manor organics private limited company के द्वारा बनाया जाता है। अगर हम लोग इसके composition की बात करें तो इसमें alpha amylase twenty M G, papain ten M G, dill oil two M G, anise oil two M G और कैरवे ऑयल टू एम जी होता है। अब हम लोग इस ड्रॉप के फ़ायदे और इसके बेनिफिट्स के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, carmopeptin drops का इस्तेमाल बच्चों के पाचन संबंधी समस्या को दूर करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा भूख की कमी और अपच के लिए इस ड्रॉप का यूज किया जा सकता है। साथ ही बच्चे के गले में सूजन, दर्द या खराश हो रही है तब भी इस ड्रॉप को देना फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा मौसम के थोड़ा बहुत चेंज होते ही बच्चों में नाक बहने की समस्या हो जाती है, तो इस स्थिति को कंट्रोल करने के लिए इस ड्रॉप का इस्तेमाल किया जा सकता है। और साथ ही बच्चे के पेट से रिलेटेड समस्याएं जैसे बच्चों के पेट में ऐंठन, मरोड़, पेट में दर्द, पेट का फूलना, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम, पेट में गैस के बुलबुले जैसी प्रॉब्लम्स को कंट्रोल करने के लिए carmopeptin drops का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, जनरली इस ड्रॉप के इतने सारे यूजेज हैं। अब हम लोग इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट है स्किन में लाल चकत्ते होना, मतली होना, दस्त होना और खुजली और जलन होना। इतने सारे इसके साइड इफ़ेक्ट है दोस्तों, रेयर हैं, जल्दी होते नहीं हैं। होने से बच्चों के डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करिएगा। अब हम लोग इसके इस्तेमाल करने के तरीके और इसके डोजेज के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इसके डोज तो बच्चे के उम्र, वजन, लिंग और उसके बीमारी की कंडीशन पर डिपेंड करता है। लेकिन जनरली इसे सुबह और शाम दोनों टाइम कुछ खिलाने या फिर दूध पिलाने के बाद अगर छः महीने से लेकर एक साल तक की उम्र का बच्चा है तो उसे ज़ीरो पॉइंट तीन एम एल से लेकर ज़ीरो पॉइंट पाँच एम एल के बीच में ड्रॉपर की सहायता से माप कर पिलाना है। दोस्तों, ज़ीरो पॉइंट पाँच एम एल में लगभग दस से बारह बूंद आ जाते हैं।
बच्चों को दवा पिलाने से पहले दवा के शीशी को अच्छे से हिला लेना है। और अब हम लोग carmopeptin drops के प्राइस के बारे में जानते हैं तो इसका प्राइस निन्यानवे रुपया पर पंद्रह एम एल है। ये ड्रॉप आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा, साथ ही इसे आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग को इस वीडियो से रिलेटेड हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आप लोग के मन में किसी तरह का सवाल है, सुझाव है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, हम उसका time to time ज़रूर रिप्लाई करेंगे। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे channel medicine enquiry and health tips को subscribe कर दें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तब तक दोस्तों आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।